रच्चा चार के आरोपों में गिरे बिहार के उप मोखे मंत्री तेजस्वी यादव को लेकर महागट बंदन पर संकट मंदा रहा है आज जड़ी प्रवक्ता मनुज्जा का एक कहना है कि किसी तरह का कोई संकट महागट बंदन पर नहीं है इस तरह कि सारे स्क्रिप्ट ग्यारा अशोक रोड से लिखी जा रही है उनसे खास बाचीत की है हमारे से होगी प्रशान ठ्यागी ने बिहार के डिप्टी स्टीम तिजस्वी यादव पर सीवी आई की एफायर के दर्श होने के बाद बिहार की दानीती में सियासी बवाल जो मचा है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है रोज आए दिन अलग बाजी अलग तरह के बयान आते हैं और अब नए अपडेट इस मामले में हैं जादा बाचीत के लिए आरजडी के नेता मनो जहां मारे साथ है सर कल आपकी जो पार्टी के द्यक्ष है जो उन्होंने कह दिया है कि तेजस्य यादव स्तीफा नहीं देंगे तो इस पर तक क्या पार्टी के अंदर क्या रुख चल रहा है देखे एक बात इस पास जानिए सिर्फ हमारे रास्टी धक्ष का बयान नहीं था वो वो मनो भावना थी हमारे ऐसी विधायकों की कि क्या 11 अशोक रोड के तोतों के द्वारा लगाए गये आरोप जो मन गढ़न्त और पाखंड से परिपूर्ण है उसके अधार पर इस्ति स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं तो यह बिहार के जन मानस में भी बात घर कर गई है मेरा यह कहना है कि अगर नितिश कुमार स्तीफे की मांग करते हैं तो क्या तिजस्वी अदब स्तीफा देंगे और उसी के साथ साथ जो भी आरज़ेडी के जो विधायक हैं जो मंत्री बन का जन्म होता है दो पहर में उसकी छठी होती है नामकरन होता है बयान लिये आते हैं और बयानों पर बयान लिये जाते हैं तो बयानों की पीरामीड हो जाती है शाम को उसको द्वस्त कर दिया आता है फिर अगले दिन एक नई कहानी लिखी जाती है हम इन कहानियों को आगा इसी संकट गहराय हुआ है उसमें सारी जो प्लाइनिंग है वो 11 अशोका रोड से है और जो बिहार के अंदर मागट बंदन चल रही है जो सरकार चल रही है वो अटूट है और आने वाले समय में एक जुटता और ज़्यादा बढ़ेगी कामरापसिर मुकेश कुमार के साथ प्रशानत यागी न्यूस वोल्ड इंडिया दिल्ली